अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज आपके लिए मैं गाजर के हलवे की रेसिपी लेके आई हूँ। पहले मैंने गाजर को अच्छी तरह से धो के उसके ऊपर का छिलका निकाल रही हूँ। निकालने के बाद मैं उसे कद्दूकस कर रही हूँ गाजर को। देखो सारे गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया है। देखो ये आप जब भी कद्दूकस करते हैं तो गाजर लेते हैं तो रेड कलर का ही गाजर लीजिए, येलो कलर में इतना स्वीट नहीं रहेगा गाजर, इसलिए मैंने रेड कलर का ही गाजर लिया है। उसमें बहुत स्वीट और बहुत ही अच्छा बनता है, टेस्ट बनता है उसमें। देखो मैंने सारे गाजर को कद्दूकस कर लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैंने एक पैन लिया है। पैन को अच्छी तरह से गर्म करने के बाद मैंने दो कप इसमें घी ऐड किया है। घी को आप अच्छी तरह से गर्म कर लो। अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद आप इसमें जो भी गाजर को कद्दूकस किया था वो गाजर को आप इसमें ऐड कर लो। देखो मैंने सारे गाजर को ऐड कर लिया है। सारे गाजर को इसमें ऐड करने के बाद मैंने और एक बड़े टेबल स्पून में इसमें घी ऐड कर रही हूँ। आप अच्छी तरह से सभी को घी को और गाजर को अच्छी तरह से मिक्स कर लो और अच्छी तरह से कितना एक फिफ्टीन मिनट्स तो आप इसे भून लीजिए। अच्छी तरह से घी में भूनने के बाद ये सॉफ्ट हो जाएगा। थोड़ा सॉफ्ट हो जाने के बाद मैं इसमें डेढ़ कप शुगर ऐड कर रही हूँ ताकि ये भी अच्छी तरह से इस गाजर में मेल्ट हो जाए। शुगर ऐड करने के बाद सभी को अच्छी तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ। मिक्स हो जाने के बाद या ऐसे ही मेल्ट हो जाएगा। जब शुगर ऐड करते हैं तो थोड़ा पानी भी छूट जाएगा शुगर मेल्ट होके। देखो शुगर भी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। मेल्ट हो जाने के बाद इसमें मैं कलौंजी ऐड कर रही हूँ। कलौंजी का फ्लेवर भी बहुत अच्छा होता है। आप स्वीट डेजर्ट्स में, स्वीट्स में ज़रूर ट्राई कीजिए। और मैं इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। सभी को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। कलौंजी का फ्लेवर केक में और स्वीट में, डेजर्ट में, सभी सब में भी बहुत ही अच्छा लगता है। और मैं थोड़ा शुगर कम हो चुकी थी इसीलिए और थोड़ी मैं शुगर ऐड कर रही हूँ। एक बड़े टेबल स्पून जितना मैं शुगर ऐड कर रही हूँ। और मैं दो कप इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। गाढ़ा वाला दूध ही इसमें ऐड कर लीजिए ताकि गाढ़ा दूध ऐड करने से दूध को अच्छी तरह से पका के गाढ़ा कर लीजिए, करके बाद में इसमें ऐड कर दीजिए। सभी को दूध को और गाजर को अच्छी तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ सभी को।
दूध अच्छी तरह से पक के गाढ़ा होके गिर ना जाए तब तक आप इसे अच्छी तरह से पका लो। देखो इसमें उबाल आ चुका है। इसे मैं ट्वेंटी मिनट्स तक पका लूँगी। ये जब तक पकना जाए तब तक मैं ड्राई फ्रूट्स को चॉप कर लूँगी। मैंने काजू और बादाम लिया है और मैं इसमें खजूर भी ऐड कर रही हूँ। खजूर का फ्लेवर भी एकदम बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। गाजर के हलवे में आप इससे ज़रूर खजूर को भी आप ट्राई कीजिए डाल के। काजू बादाम को अच्छी तरह से आप चॉप कर लो। खजूर का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है और ये एकदम हेल्थी है। देखो मैंने खजूर को भी चॉप कर लिया है। चॉप करके मैं एक बाउल में इसे ऐड कर रही हूँ। इन सभी ड्राई फ्रूट को बाउल में डाल रही हूँ और मैं ये खोआ है, ये खोआ को मैं इसमें डाल रही हूँ। और ये ड्राई फ्रूट्स है, उसके ऊपर मैं ड्राई फ्रूट्स और खजूर से भी डाल रही हूँ। डाल के सभी को अच्छी तरह से ये खोआ मेल्ट होने तक इसे मिक्स कर लो। और मैं एक बड़े टेबलस्पून फिर से मैं इसमें घी ऐड कर रही हूँ ताकि फ्लेवर और अच्छा बन जाए। सभी को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। मावा अच्छी तरह से मेल्ट होने तक इसे मिक्स कर दो। सभी को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स करके और मैं इसे ढक के मैं फिर से एक टेन मिनट्स तक इसे पकाऊंगी। देखो ये दिखने में कितना स्वादिष्ट और कितना अच्छा लग रहा है। ये एकदम पक्की रेडी हो चुका है और मैं इसे एक टेन मिनट्स रखूँगी और देखो पक्के रेडी हो चुका है। अब मैं इसे सर्व करूँगी एक प्लेट में। देखो हमारा गाजर का हलवा दिखने में कितना ज़बरदस्त लग रहा है। मैंने एक प्लेट में सर्व कर लिया है। उसके ऊपर मैं ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स ऐड करने के बाद ये और भी दिखने में ज़बरदस्त लग रहा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। देखो मेरा गाजर का हलवा बनके रेडी हो चुका है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ये रेसिपी कैसी बनी है आप मुझे ज़रूर कमेंट्स करके बताइए। देखो ये दिखने में कितना यमी और कितना ज़बरदस्त लग रहा है। आप खा के बताइए, बना के खा के बताइए कैसी बनी है मेरी रेसिपी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स।